हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बाइक कॉन यूट्यूब चैनल स्टार का स्टार्क श्टर्यू पॉइंट दोस्तो इस वीडियोज में हम लेकर आप सभी के लिए कलास ट्यूल वालों के लिए यहां पर इंटर्मेडियर छात्रों के लिए हिंदी सौर मार्क्स लेंगविस पर का दोस्तो जो भी छात रखे चायब आर्ट साइंस को मांस तीरों स्टिम शात्रों के लिए सिलेवस एकी रहता है हिंदी के लावे दोस्तो और भी सब्जेट का सब्जेट का सब्जेक्टिव आपको मिल जाएंगे अब जाती है चलिए हम लोग जानते हैं दोस्तो यहाँ पर सेट नमर रोन को देखती हैं बहुत इंपोर्टिट रहेगा दोस्तो वीडियो पसंद आगा तो लाइक जरू करना और वीडियो को हर जग सेर भी कर देगा और किस तरह के वीडियो और चाते हैं तो कॉमेंट करके ज़रूर बताना बचास ठीक है चलिए हम लोग स्टाट करते हैं यहाँ पर पहला कोशन है कि करभक के रचेता को ने देखिए दोस्तो यहाँ पर आपको बहुत बिकल्प है उत्रों में से सह किसे तो यह आप लोग देख लिए दोस्तो और यह सारे कोशन किसी ने किसी हर्स में पूछे जा चुके हैं तो देखें आप लोग को पताई होगा तो हिंदी मोडल सेट में या फिर हिंदी आप लोग को एक्जाम होता है तो उसमें आपको 30% जो है आपको ग्रामर सेक्शन से और बाकी 70% आप लोग के बुक से रखते हैं तो 30 नमबर आप लोग को ग्रामर सेक्शन से मिलेंगे तो ग्रामर भी मैं आप लोग को बताऊंगा ब्याकरन तो यह आप लोग के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट रहेंगे ब्याकरन चले पहला कोशन बताईए तो यहाँ करवक के रचेता है तो करवक के रचेता कौन है तो मलिक मुहमद जैसी जी है तो से उतर यहाँ पर क्या हो जागा एक का उपसा नमर सी हो जागा मलिक मुहमद जैसी चले दूसरा नमर है कि साहित लहरी किन की रचना बचा साहित लहरी जो रचना है यह किसके दूरा लिखा ये सूर्दास जी के दोरा लिखा गया है ये आप लोगे बुक में ही है साहित लहरी किन की रचना है तो सूर्दास की चले तिस्चार नमर देखते हैं कि कविता वली के रचनाकार कौन है तो कवितावली के रचनाकर जैसी तुलसिदाज, कवीरदाज या फिर सूरदाज तो कवितावली की जो रचना है बचा ये तुलसिदाजी के दोरा लिखा हुआ है और साहित लहरी किसके दोरा लिखा गया है तो सूरदाज, कवितावली ये तुलसिदाजी के दोरा चार नमर है कि छात्र साल दसक के रचनाकार कोन है तो छात्र साल दसक के रचनाकार जो है बचा ये आपको हो जाएगा भूसन ठीक है भूसन जी के दौरा लिखा गया है आप दो के बुक में मतलब एक चप्टर उन्हें के दौरा लिखा गया है 76 साल 10 सक चलिये, 4 का option number C याद रखेगा, चलिए 5 नमर देखते हैं है यहाँ पे क्या question है कि गुलेरी जी की कहानी उस ने कहा था चन्दर सर्मा गुलेरी जी की कहानी है बचा यह उसने कहा था क कहानी है, किस सहर के भीर बजार के से सुरू होती है ति अमरीज सर पंजाब के अमरीज सर से यह स्टार्ट होती है बचात यहाँ पे पांच का उप्सन नंबर C हो जाएगा अमरीज सर बहुत ही लाजवाब कोशन है भीवी है दोस्तों यह सारे कोशन किसी एर्स में पुषे जा चुका और यह तो काफी ज़एदा भीवी है पांच नंबर चले नेक्स कोशन देखते है छे नंबर यहाँ पे कि भारतिय सिपाईों का संखर्स किस के साथ हुआ था मतलब भारतिय सिपाईों का जो है किस आंदोलन के लिए जेल गए थे तो जैपरकास तनायन जेपी हम लोग जानते हैं जेपी आंदोलन 1974 में हुआ था ये छात्र आंदोलन था बच्चा छात्र आंदोलन के नतित में अपादकाल के दोराण जेल गए गए थे आप तो साथ का अपसर नमर यहाँ पे भी हो जाएगा चले आठ नमर देखते हैं कि जैपरकास तनायन के पिता का नाम क्या था तो अब देखिए जैपरकास तनायन जी के पिता का नाम यहाँ पे पुछा गया है तो यह हर सुधियाल हो जाएगा क्या हो जाएगा हर सुधियाल जैप्रकास नायंजी के और इनका जनम जो हुआ था बचा ये बिहार में ही हुआ था जैप्रकास सिताफ दियारा में ठीक है तो ये आप लोग याद रखेगा नौ नमरा है कि रेनू का किसकी रचना है तो रेनू का जो रचना है जो बचा तो ये आपको जाएगा राम धारी सिंग दिनकर का हिंदी साहिद के यहाँ पे इसको मिला था दोसो अकादिय पूर्शकार तो ये आप लोग याद रखेगा और राष्ट कभी के नाम से भी जाना जाता है दस नमर है कि मालती के पती का नाम क्या रहता है तो रोज जो चप्टर है बचा उसमें आप लोग को बताया गया है कि मालती के पती का जो नाम रहता है हेलो बच्चो पढ़ाई में डॉट्स आते हैं घवराईए मत सबका सुलूशन है डॉट नट क्या फिर कोई भी सब्जेक्ट हो फिजिक्स क्रेश्टी मायत साइंस आपके सभी सवालों का जवाब मिलेगा डॉट नट पर साथ ही अब डॉट नट पर पढ़िए कोटा के बेस्ट फेकल्टी से जैसे जीवी सर एने सर अकांचा मैं प्रिंस सर जैसे टॉप टीचर से आनि पूरी पढ़ाई होगी डॉट नट एपर तिन क्रोर से जैदा बच्चे डॉट नट एपर पढ़ाई कर रहे हैं तो आप भी जाए और डॉलोड किजिए डॉट नट एपर तो से उत्तर यहां पे दरस का उप्शन नमबर ए हो जाएगा चले बचा अगला कोशन देखते है कहरा नामा किसकी किरिती है तो कहरा नामा जो किरिती है बचा यह हो जाएगा आपका मलिक मुहमद जैसी जी के दोरा लिखा गया है मलिक मुहमद जैसी ठीक है कहरा नामा तो याद रखेगा यह 11 का उप्शन नमबर A 12 के साहित लहरी रचना है जब लोग पते सूर दास की त साहित लहरी किसकी रतना है देखे ये जो है repeated question न बच्छा इसलिए ये दोबारा question आ चुका है चरे सूर्व काब के तीन पर्धान विश्थ है क्या है सूर्व काब के ठीके है बिनाए भक्ति वातसल और प्रेम सिंगार चली चोड़ाउ नमर कोशन कि माता का नाम क्या था तो तुलसिदास जी की माता को जो नाम था बच्या ये आpको वोजया यहाप पे हुल सी ऐ ते के कि आ द्रूब्व स्वामी नी किस ने लिखा है द्रूब्व शामी नी जो लिखे है यह लिखे है जैसंकर परसाथ ठीक है जैसंकर परसाथ जी डूरा कमाई करें दोस्तों और यह आप लोगोगोगे बुक में ही एक चप्टर लिखे हुए है जैसंकर परसाद जी के दोरा तो याद रखे का 17 नमरा कि इंदू का परकाशन प्राराम हुआ तो इंदू का परकाशन जो प्राराम हुआ था ये आपको पत्रिका था इंदू इसका जो प्रकार्शन प्रारम हुआ था ये आपको 1908 हिस्वी में ठीक है चल दस नमर के सुबद्रा कुमारी चोहान की जो मिर्तिव हुई थी उपकीस प्रकार्शी हुई थी ये कार दुर्गटना में हुआ था बचा बिखरे मोती कहानी संग्रा है क्या कोशन बचा देखो तो बिखरे मोती कहानी संग्रा है तो किसके दोरा लिखा गिया है तो ये लिखा गिया है सुबुद्रा कुमारी चोहान जी के दोरा ठीक है पुत्र ब्योग में ही इसके जीवन परीजा में आपको पता होगा अब तो आपको 100 questions बताएं जाएं कि मैं आपको syllabus ही बताऊंगा बच्चा 2022 के बोर्ट परिशा के लिए जल से जद हम लोग syllabus लेकर आ रहे हैं आप सभी के लिए किस तरके syllabus रहने वाले पैटर्न नाने वाले हैं कि बिध्यालाइ का संधी विचित क्या है तो बिध्या जोर आलाइ किस निचाए, बाइस का C, चलिए 23 देखते हैं लोग कि यतोचित का संधी विचित क्या है यता जोर उचित किस अपसर में देखो, तो इसका अपसर नमर ए हो जागा यता जोर उचित यतोचित, अब चलिए नेक्श कोर्शन देखते हैं लोग 24 नमर, नीरव का संधी विचित क्या है, तो नी जोर रव हो जाएगा नीरव, अब कौन सान नी होगा बच्चा देखो, ये वला नी होगा, या फिर आपको ये वला नी होगा, तो नी रव का जो हो जाएगा बचा यहाँ पे वो आपका हो जाएगा नी जो रव ठीक है नी जो रव यह जो है आपका बचा यह बदल जाता है यहाँ पे इसमें ठीक है दिरगी में बदल जाता है विशर यहाँ पे सोही उत्तर 24 का उप्सन नमबर C हो जाएगा 25 है कि तथा P का संदी विजित क्या हो जाए तो तथा जोर अपी हो जाता है तथा P का तो से उत्तर यहाँ पर 25 का B हो जाएगा तथा P का तथा जोर अपी चले 26 देखते हैं कि 38 में कौन सा उपसर्ग उपसर्ग रट परती है आपको पता हो पारते है पता करनी है तो उसको संदी पिछित कर दो निकल जाएगा तो सू जे और आगत स्वागत यहाँ पर सू उपसर्ग चले तीन और कोशन कर देते हैं यहाँप तहीस का ए उन्टीस है कि गायक में परत एक क्या है तो गायक में गायक गई जोर अक तो अक परते है बचा गई जोर अक गायक संदी विश्यत करोगे एंसर आ जाएगा बाच्छे खिलना मुहाबरे का क्या आर्थ है बाच्छे खिलना का मतलब होगी या बच्छा अत्यंत पर्षन होना ते क्या हो जाएगा बच्छा यहाँ पे 30 का उप्सन नमबर C तो बच्छा यहाँ पे हम लोग कितने कोर्षन किया है टोटल 30 objective कोर्षन किया है और इसका next part 31 से अगले class में हम लोग लेकर आएगा अगले वीडियो जमिलेकर आएगा बच्छा तो यह सब भी आप लोगों के लिए बहुत ही important था और share भी कर देजिगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिए बच्छा चैनल को सब्सक्राइब ठीक है ताकि आप लोग को नोटिफिकेशन मिलता रहे चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बाई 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 सब भी को चैनल को सब्सक्राइब कर लिए आगे के नोटिफिकेशन पाने के लिए वीडियो के डिस्क्राइब आपको वेबसाइट का लिंक है जाके जरूर विजिट कीजिए